Hello everyone, online education track में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम आज का इतिहास यानी कि 9 मई को इतिहास में जो भी महत्वपूर्ण घटनाएं हुई हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पॉइंट देखते हैं, 9 मई 1450 इस दिन कई सालों तक मुगल सम्राट अकबर के साथ संघर्ष करने वाले महाराणा प्रताप उदयपुर मेवाड़ में सिसोदिया राजवंश के राजा का जन्म हुआ था। तो याद रखिएगा 9 मई 1540 को महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था। आगे देखते हैं 9 मई 1653 इस दिन विश्वविख्यात ऐतिहासिक इमारत और दुनिया के अजूबों में शुमार ताजमहल का निर्माण हुआ था। तो देखिए ताजमहल का निर्माण 22 वर्ष के निरंतर परिश्रम के बाद पूरा हुआ था 9 मई सोलह को। आगे बढ़ते हैं 9 मई 1866 इस दिन महान नेता, समाज सुधारक एवं विचारक गोपाल कृष्ण गोखले का जन्म हुआ था। इनको वित्तीय मामलों की अद्वितीय समझ और उस पर अधिकार पूर्वक बहस करने की क्षमता से इन्हें भारत का ग्लेडस्टोन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ग्लेडस्टोन। नेक्स्ट है 9 मई 1874 इस दिन बम्बई में पहली बार घोड़े से खींचे जाने वाली ट्राम कार शुरू हुई थी। तो देखिए 9 मई 1874 को मुंबई में पहली बार घोड़े से खींची जाने वाली ट्राम कार शुरू हुई थी। नेक्स्ट है 9 मई 1947 इस दिन विश्व बैंक ने अपना पहला ऋण फ्रांस को दिया था। अब वर्ल्ड बैंक के बारे में कुछ और जानकारी ले लेते हैं। देखिए इसका मुख्य उद्देश्य सदस्य राष्ट्रों को पुनर्निर्माण और विकास के कार्यों में आर्थिक सहायता देना है। इसका मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है और इसकी स्थापना 1945 में हुई थी। आगे देखते हैं 9 मई 1986 इस दिन माउंट एवरेस्ट हिमालय पर पहुंचने वाले सर्वप्रथम व्यक्ति तेंजिंग नोर्गे का निधन हुआ था। तो देखिए तेंजिंग नोर्गे का निधन 9 मई 1986 में हुआ था। नेक्स्ट है 9 मई 1995 इस दिन hindi के जाने माने निबंधकार कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर का निधन हुआ था। तो याद रखिएगा कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर का निधन 9 मई उन्नीस सौ पचानवे में हुआ था। आगे देखते हैं 9 मई 2003 इस दिन गूगल ने इंटरनेट प्रोग्राम एडसेंस 2003 में पेश किया था। तो गूगल ने इंटरनेट प्रोग्राम एडसेंस कब पेश किया था? ये किया था 9 मई 2003 में। देखिए यह एक ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग प्लेटफॉर्म है। नेक्स्ट पॉइंट है 9 मई 2010 इस दिन भारत की वंदना शिवा को विकासशील देशों में महिला सशक्तिकरण और पर्यावरण संरक्षण के लिए सिडनी शांति पुरस्कार के लिए चुना गया था। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.